Dear stars, how are you? I am fine. I hope you will be also fine. Pay attention here your GVA teacher Sweta Tiwari. So student, pay attention on me, okay, and listen carefully. Okay students, so firstly you will prepare introduction yourself, okay, for value education. और आपका जो Value Education test है ना वो ओरल होगा। Okay student, so value education के लिए आप अपना, अ, इंट्रोडक्शन प्रिपेयर करेंगे। Introduction of yourself, uh, firstly what is your name, okay, question put up किए जाएँगे, ठीक है, तो आप उनको रिप्लाई करेंगे। Firstly you will write this introduction on your copy, okay, और जहाँ जहाँ पर ब्लैंक दिया गया है वहाँ पर रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आप अपना, अ, खुद का डिटेल वहाँ पर फिल करेंगे। Okay, so first question is what is your name. तो फर्स्टली जब आपसे पूछा जाएगा कि व्हाट इज योर नेम, तो आप अपना नाम बताएँगे। माय नेम इज, जो भी आपका नेम होगा उसको आप मेंशन करेंगे। Okay, next, in which class do you study, it means आप किस क्लास में पढ़ते हो। ओके, सो आपका रिप्लाई होगा I study in class second. Okay, next question is where do you live, it means आप कहाँ रहते हो। ओके, तो आपका आंसर होगा I live at, at means जो आपका जो स्मॉल प्लेस होता है, ठीक है, वहाँ पर एट के साथ उसको लिखते हैं। सपोज दैट आप गवड़िया में रहते हो, शास्त्री नगर में रहते हो, विवेकानंद नगर में रहते हो, ठीक है, विवेक नगर में रहते हो, जहाँ पर भी रहते हो उसको लिखेंगे I live at Vivek Nagar, Gawadiya, Vivekanand, ठीक है, in Sultanpur. Okay, next, what is your father's name, ठीक है, आपके पिता का नाम क्या है, आपके पापा का नाम क्या है, तो आप यहाँ पर लिखेंगे माय फादर्स नेम इज, और जो भी आपके पापा का नेम है उसको यहाँ पर मेंशन करेंगे, और वही जब आप, आपसे क्वेश्चन पुटअप किया जाएगा ना तो आप रिप्लाई करेंगे। Okay, next, what is your mother's name, आपकी मम्मी का नाम क्या है, आपकी माता का नाम क्या है, तो माई मदर्स नेम इज, और जो भी आपकी मदर्स नेम होगा उसको यहाँ पर फिल करेंगे। सपोज दैट अगर किसी की, अ, मदर्स नेम है, अ, मिसेस रीता, गीता, सीता, तो आप मिसेस यूज करके आप उसको, अ, कंप्लीट करेंगे। Okay, next, what is your school name, आपके स्कूल का नाम क्या है आपसे पूछा जाएगा, तो आपका रिप्लाई होगा my school name is modern public school Gawadiya Sultanpur. Okay students, तो ये है आपका इंट्रोडक्शन। आप firstly you will write on your copy. Okay, आप वैल्यू की कॉपी आपने बनाई होगी, उस कॉपी में आप इसको, अ, राइट करेंगे और अच्छ-, इसको डेकोरेट भी करेंगे। Okay, next thing students, you will learn any five thoughts. Okay, कोई भी आपको फाइव थॉट्स आपको लर्न करने हैं, ठीक है, अकॉर्डिंग टू यू। ओके, कोई भी एनी फाइव थॉट्स, कोई भी आप अच्छे अच्छे फाइव थॉट्स जो मीनिंगफुल थॉट्स होंगे आप उनको लर्न करेंगे, तो आपसे थॉट पूछा जाएगा तो आप उसको, अ, रिप्लाई करेंगे। Next thing students, you will draw Fish like this. Okay, जैसे ये गिवन पिक्चर में जैसे दिया गया है आप ऐसे ही इसको ड्राइंग कॉपी पर, आर्ट कॉपी पर ड्रॉ करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे अच्छे से। ओके, नेक्स्ट बटरफ्लाई। ओके, आप इसको भी ड्रॉ करेंगे, इसकी प्रैक्टिस करेंगे। तो अभी जब आपका टेस्ट होगा तो उस, इसमें से ऑप्शनली दोनों में से कोई आपको एक आपको ड्रॉ करना होगा। ओके, और कुछ डिफरेंट नहीं करेंगे, जैसे है एज यूजुअल, जैसे सेम है ऐसे ही आप इसको ड्रॉ करेंगे। ऐसे कलर, जैसे इस बटरफ्लाई कलरफुल नहीं है तो आपको कलरफुल नहीं बनाना है, ऐसे ही बनाना है आपको और ऐसे ही ड्रॉ करना है। और ये आपका फिश जो है वो कलरफुल है तो आप इसको ऐसे ही ड्रॉ करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, सो ये हो गया वर्क आपका ड्राइंग आर्ट का एंड वैल्यू का। ओके, और जीके का वीडियो आपको ऑलरेडी प्रोवाइड करा दिया गया है तो आप जीके उसको उससे प्रिपेयर करेंगे। ओके, आपको बताया गया है। नेक्स्ट थिंग आपको एसएसटी के बारे में भी बताया गया है कि आपको क्या प्रिपेयर करना है, कितने चैप्टर्स क्या पोर्शन आएगा अभी आपका सेकंड यूनिट टेस्ट में। Okay, so students, it's enough for today class. Have a nice day and take care yourself.